चीन को फिर मुखी खाने पड़ी है जब जब चीन ने सिर उठाया कुस्पैट की चाल चली तब तब सेना ने चीन को सबग सिखाया है उसके मनसूबों को नाकाम किया है 1962 में भी जब हालात अलग थे परिसितिया विपरीत थी तब भी सेना ने अदम में साहस का परिच्रा दिया देखिए 62 के शौरियों के बंकर से पहली exclusive report पहला बंकर ये दूसरा बंकर तीसरा ये चौथा ये पाच्वा बंकर छठा बंकर जहां तक अभी आपकी निगाह टीवी स्क्रीन पर जाएगी 15,000 से ज्यादा फीट की उचाई पर युद्ध का वो मैदान देखता है जिन में तिहास से मिली सीख है सेना की वीर्टा के किस से तबांग में 9 दिसंबर की जड़प में चीनी सेनिकों को LAC के पार तक ख़देडने की ताकत कितनी अब सेना के पास है इसे समझने के लिए 1962 की युद्ध के बंकर के भीतर से आकर सुननी होगी कहानी 1962 के जंग के दोर के वो निशान जो आपको याद दिलाते हैं उस समय के पराकरम के ये एक ऐसा ही बंकर है जिसका इस्तिमाल आज से सालों पहले हुआ था इस उचाई पर इस बरफीली ठंड के बीच पत्थरों का ये किवल एक धाचा नहीं है ये शौरी की एक ऐसी इमारत है जिसे आप इस पूरे इलाके में हर और बिखरा हुआ देख लेंगे अब फर्क सिर्फ इतना है जब यहाँ पर हम इन मोटे जैकेट्स में पहुँचते हैं तो हमें एहसास होता है कि इस उचाई पर इन जगहों पर कैसे हमारे सैनिक उस सूती वर्दी और कैन्वस के जूतों में रहे होंगे बिना अक्लमेटाइजेशन के कैसे इस उचाई पर अचानक समतल जमीन से उन्हें पहुचा दिया गया था उनके पास असलहा न के बराबर था चीन अत्याधूनिक उपकरणों और हत्यारों के साथ यहां पर आ रहा था और हमारे सैनिक यहां पर बुनियादी सुविधाओं के लिए भी लड़ने को मजबूर थे लेकिन उनके साथ भी उन्होंने घजब का पराकरम दिखाया था अक्टूबर से नवंबर के बीच चले 1962 के उस युद्ध में चीन के धोखे के आगे इनी बंकर्स से भारत के जवान मूर्चा लेते रहे कहा जाता है कि तब वास्तविक नियंत्रण रेखा पर अपने से करीब पांच गुना ज्यादा तादाद वाली चीनी आर्मी का सामना भारतिय सेना के जवानों ने इन बंकर से किया वही सेनाप खुल कर कहती है दुश्मन चाहे जितना ताकतवर हो हम हर परिस्थित के लिए तयार है कि दूल मुकर का सकतर को करन दिहाँ पर में वालता, सब्सक्ति के कर दिए जैप वे परिएब जारेगए झारेशित के मिन एकट पूर्वी कमान परतैनात भारत की सैनिकों के लिए 6 दशक पहले के युद्ध का साहस समेटे बंकर एक प्रेना स्रोत होते हैं कैसे इसे ऐसे समझे कि जब आज की दौर में चीन के सामने आखे तरेरते हुए ये कहा जाता है कि ये 1962 नहीं 2022 है तो कहने की वज़ा के लिए ये दो तस्वीरे हैं 60 साल पहले तब के वंकर ऐसे जहां दुश्मन से पहले मौसम ही आपका दुश्मन बन जाता है 60 साल बाद अपकी मौडल पोस्ट ऐसी यहां मौसम की चुनाउती को पहले सैनिक जीत लेते हैं ताकि चीन को भी हराने का माददा रखे इन इलाकों में जो हमारे योधा तैनात हुए थे उन्हें मालूम था कि बहुत बड़ी संख्या में चीनी सैनिक सामने से आते हैं आज भी जब आप इन सभी बंकरों को देखते हैं तो आपके रॉंग्टे खड़े हो जाते हैं उस पराकरम को याद करके उस शौरे को याद करके उन मुश्किलों को याद करके और बहुत सुकून भी आपको लगता है कि आज की दौर में आपके सैनिकों के सामने दुश्मन तो वही है लेकिन उन सैनिकों के पास वो सुविधाए हैं जिनके साथ वो लड़ सकते हैं क्योंकि शौरी की कमी कभी भी हिंदुस्तानी सैनिकों के पास थी नहीं उपकरण और उस बुनियादी ढाचे की बात उस इंफरस्ट्रेक्चर की बात जो थी वो भी आज पूरी हो रही है आज हमारे सैनिक बहतर व्यवस्थाओं बहतर सुविधाओं बहतर हतियारों के साथ तैनात है इसलिए चीन जो 62 की गलती दोराने की अगर सोच भी रहा है तो ऐसा सोचे भी ना क्योंकि भारतिय सैनिक सदैव ततपर हैं तैनात हैं सक्षम यहीं वजाए कि संसब में भी जब सीमा पर चीन को लेकर कोई सवाल होता है तो बात यहीं पहुँच जाती है कि यह बासट नहीं बाईस है तो नाचन प्रदेश के तवांग सेक्टर में चाइनीज इंकर्शन जैसे बहुत घंबीर मुद्दों को संसद उटा रहे हैं अब अपोजिशन होने के नाते इस मुद्दे पर संसदों की भावनाओं के साथ खड़ा होना और तत्काल कदम उठाने की मांग करना यह मेरी जिम्मेदारी बनती है अब नाइजिंग सिस्टू का जमाना नहीं रहा अब तो अब देखिए बोजी साथ के सकार आने के बाद पीजेबी के सकार आने के बाद तुरंट जितने भी जो फ़वर्ट एडियास में जो पोस्त इंपोर्टेंट सेसिटीव पोस्त जाहा है तुरंट वहां पे एक पु यह भरोसा यही मजबूत नहीं हुआ है इसके लिए ठक मेहनत लगी है तब जाकर देश के पूर्वी हिस्से में अरुनाचल से सटी सीमा पर चीन को हर बार जवाब मिलता है ताकि चीन को यह लाइन एकदम वास्तविक्ता में समझ में आ जाए क्यों 1962 में जिन बंकर से भार इन इलाकों में वीरता की कहानिया तो आपने बहुत सुनी होंगी लेकिन वीरता की वो कहानिया कहां रची गई थी कहां था वो पराकरम ये वो हिस्सा है और यहीं से हिंदुस्तान वो संदेश भी चीन को देता है जो कहता है कि 1962 वाला हिंदुस्तान नहीं रहा ये ये आज का हिंदुस्तान है जो चीन तो क्या किसी भी दुश्मन से लड़ने के लिए पूरी तरीके से सक्षम है कैमर परसन सेयद मोसन के साथ श्वेता सिंग तवां अरुनाचल प्रदेश आज तक